स्टार्ट करेंगे विद एक्सप्लेनेशन, क्योंकि आप सबकी ही कमेंट थे कल की क्लास में कि एक्सप्लेनेशन के साथ में बताइए, तो मैंने कल भी एक्सप्लेनेशन के साथ में बताया था। चलिए स्टार्ट करेंगे। सो फर्स्ट क्वेश्चन आज का है, which one of the following has a correct sentence pattern, यानी कि कौन से सेंटेंस का जो पैटर्न है, स्ट्रक्चर है, वो बिल्कुल सही है। मतलब जैसे सब्जेक्ट होना चाहिए, सब्जेक्ट के बाद क्या होना चाहिए, क्या होना, इस तरह से पूरा अरेंज हुआ है, करेक्ट सेंटेंस है। फटाफट से ऑप्शन देखिए। She put all the books on the table, she all the books on the table put, she put on the table all the books, she on the table put all the books. One of the easiest question I think. So यहाँ पे जो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का होगा वो होगा आपका option number A, she put all the books on the table. यहाँ पे जो स्ट्रक्चर गया है वो आपका गया है पहले सब्जेक्ट that is she, फिर उसके बाद वर्ब की सेकंड फॉर्म लगी है दैट इज पुट, और उसके बाद ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट लगा हुआ है ऑल द बुक्स, और उसके बाद फिर आपका कॉम्प्लीमेंट या जिसको आप अदर वर्ड कहते हैं वो यूज हुआ है ऑन द टेबल। सो ये आपका पास्ट इंडेफिनिट अफर्मेटिव सेंटेंस है। बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Fill in the blanks choosing correct preposition. तो यहाँ पे प्रीपोजिशन क्या आएगा वो बताना है। The horse jumped blank the well, on, in, into, under. So यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है बिल्कुल आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाता है, इनटू हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि the horse jumped into the well यानी कि घोड़ा कुएं में कूद गया। अब मैं के लिए यहाँ पे इनटू का यूज क्यों होगा? देखिए कोई भी ऐसा स्थान जैसे आ, कमरा है, नदी है, कुआं है, तालाब है, इस टाइप का कुछ भी है, अगर उसके ऊपर उसकी ओर गति होने का संकेत हो रहा है, वो उसमें गया लेकिन गति करते हुए गया ना, चलते हुए गया, दौड़ते हुए गया, जैसे भी गया, गति गति निर्देशित हो रही है ना, यहाँ पे इंडिकेट हो रही है, तो यहाँ पे आपका इनटू का यूज होता है ऐसी सिचुएशन में। So move to the next question. She said to her brother, do not buy mangoes. In reported speech the above sentence will be she asked her brother, आगे आपको फिल करना है। तो मतलब ये आपका एक सेंटेंस है, अब आपको यहाँ पे बताना है, ये आधा ऑलरेडी इसने बता दिया है शी आस्क्ड हर ब्रदर, और जब आप इसको चेंज करेंगे दूसरे स्पीच में, नरेशन वाला क्वेश्चन है ये, तो क्या यहाँ पे आना चाहिए। सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा इस क्वेश्चन के लिए आपका वो हो जाता है option number B, not to buy mangoes. She asked her brother not to buy mangoes. अब थोड़ा सा इसको समझ भी लेते हैं। देखिए जो आपका सेंटेंस दिया गया है ये वाला, ये आपका डायरेक्ट स्पीच में है और इम्परेटिव सेंटेंस है। तो जब इसे इनडायरेक्ट स्पीच में बदलेंगे तो रिपोर्टिंग वर्ब जैसे जो सेट टू है, ये है सेट टू ये लिखा हुआ है, ये आपका आस्क्ड में बदल जाता है हमेशा, क्योंकि उसने को कुछ कह रही है। यहाँ पे आस्क का मतलब पूछना नहीं होगा, यहाँ पे आस्क का मतलब कि उसने अपने भाई से को मना किया या कहा कि मैंगोज नहीं खरीदो, है ना। ये बदलते हैं। अब क्योंकि वाक्य जो है निगेटिव में है, ये ये जो आपका आई मीन सेंटेंस है डू नॉट बाय मैंगोज, ये क्या है, निगेटिव है। अब इसमें इन्वर्टेड कॉमा जब हटाएंगे तो दैट इसका प्रयोग नहीं करेंगे क्योंकि ये निगेटिव है। हमेशा ध्यान रखिएगा दैट का यूज़ नहीं करेंगे, सीधे नॉट टू का यूज़ करते हैं दैट की जगह निगेटिव अगर है तो, ठीक है। तो, तो यही सारी चीज़ें हैं। सो, ऐसे वाक्य में डू नॉट के स्थान पे नॉट टू यूज़ हो जाता है, डू नॉट की जगह नॉट टू हो जाएगा, दैट मच। तो बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which one of the following has the complete spelling? कौन से वर्ड की स्पेलिंग जो है वो आई मीन करेक्ट स्पेलिंग है, not complete. So the correct answer is option number C, impressive. Impressive की स्पेलिंग जो होती है वो ये होती है, इंप्रेसिव मीन्स होता है प्रभावशाली, कारगर, या ऐसा आप कह सकते हैं। प्रभावशाली इसके लिए सबसे बेस्ट हिंदी होगी। The adjective form of ignorance is what? Ignorance का एडजेक्टिव अगर बनाते हैं तो क्या बनेगा? क्योंकि इग्नोरेंस तो देखिए नाउन है, ये आपका एब्स्ट्रैक्ट नाउन के अंतर्गत आ जाता है, भाववाचक संज्ञा जिसे कहते हैं। तो इसका एडजेक्टिव फॉर्म जो बनेगा वो बनेगा आपका इग्नोरेंट बनेगा, यानी अनभिज्ञ। So move to the next question, choose the correct word order. अब यहाँ पे भी वही चीज़ है, आपको करेक्ट वर्ड ऑर्डर चूज करना है, सेंटेंस का स्ट्रक्चर सही हो वही बताना है। अच्छा, वीडियो को लाइक करिएगा प्लीज़, आप लोग लाइक करेंगे तो ही मोटिवेशन मिलेगा और ज़्यादा बेटर क्वेश्चंस लाने का और बेटर एक्सप्लेन करने की भी थोड़ी सी एनर्जी आ जाती है अपने आप से ही। तो कर दीजिएगा लाइक शेयर एक बार, सब्सक्राइब चैनल पे न्यू है तो कर दीजिएगा, सब्सक्राइबर्स रहेंगे तभी तो पढ़ाने में देखिए मज़ा आएगा हमें भी और आपको भी पढ़ने में। एनीवेज, तो चलिए देख लेते हैं इसका जो करेक्ट आंसर होता है वो क्या हो जाता है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा यहाँ पे। Why did she leave so early? Why did she leave so early? अब यहाँ पे स्ट्रक्चर क्या है, पहले वाई जो कि आपका डब्ल्यू एच वर्ड होता है, पढ़ाया हुआ है ये सारी चीज़ें मैंने, फिर डिड का यूज़ हुआ है, फिर सब्जेक्ट का यूज़ हुआ है और उस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट। किसका स्ट्रक्चर है ये? पास्ट इंडेफिनिट टेंस का इंट्रोगेटिव सेंटेंस का स्ट्रक्चर है। इंट्रोगेटिव में भी जो डब्ल्यू एच वाले होते हैं क्वेश्चंस उसका है। चलिए अभी नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। Choose the correct sentence in passive voice. एक यहाँ पे सेंटेंस दिया है, उसका पैसिव वॉइस क्या बनेगा ये बताना है। She always supports her friends.
फटाफट से ऑप्शंस देखिए, चूज करिए। वॉइस, नरेशन, आपका पार्ट्स ऑफ स्पीच, इन सबसे क्वेश्चन आता है। प्रीपोजिशन वगैरह आता ही है निश्चित रूप से, कंजक्शन, प्रीपोजिशन, एंटोनीम, सैनोनीम, मतलब लगभग जितने ग्रामर के आपके मेन मेन चीज़ें हैं ना, उनसे क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जाता है। सो यस, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाता है पैसिव वॉइस में, वो हो जाता है option number D, her friends are always supported by her. क्योंकि जब आप इसे पैसिव वॉइस में चेंज करेंगे तो क्या आपका स्ट्रक्चर बनेगा, पहले सबसे आपका पैसिव सब्जेक्ट लगेगा, तो यहाँ पे पैसिव सब्जेक्ट आपका ये है हर, ठीक है, तो ये हो जाएगा, ये आपका यहाँ पे सब्जेक्ट बन जाता है हमेशा। तो ये हर फ्रेंड्स आ गया यहाँ पे। ये चीज़ें मैंने learning Need पे बहुत अच्छे से एक्सप्लेन की है, बहुत ही मतलब जिसे कभी भी नहीं बना होगा उसे भी बन जाएगा, आप पढ़ के देखिएगा अगर नहीं क्लियर है तो। उसके बाद फिर क्या हुआ है, यहाँ पे इज एम आर ही लगता है, तो यहाँ पे आर का यूज़ हुआ है, आर सुटेबल है इसलिए आर लगाया गया इज एम आर की जगह। उसके बाद फिर ऑलवेज का यूज़ हुआ है, उसके बाद सपोर्टेड का यूज़ हुआ है, सपोर्ट की जगह ये सपोर्टेड हो गया है क्योंकि आपका क्या होता है थर्ड फॉर्म यूज़ हो जाता है। बाय लगता है आपका पैसिव वॉइस में जब चेंज करते हैं, और उसके बाद यहाँ एजेंट लगता है। तो ये किस आधार पे लगता है, क्योंकि यहाँ पे जैसे शी था तो शी को जब हम एज अ ऑब्जेक्ट लिखेंगे तो हर लिखेंगे, ठीक है, ही होता तो हम क्या लिखते, हिम लिखते, तो इस तरह से इसके अकॉर्डिंग ये चेंज हो जाता है। Which tense do the following sentence belong to, ये सेंटेंस कौन से टेंस का है? How long have you been English, simple सा सेंटेंस है एंड ये मैंने पढ़ाया है how to identify tense. तो पहले कुछ नहीं करना है आपको, बहुत अच्छा तरीका होता है कि सबसे पहले तो आप हेल्पिंग वर्ब देख लीजिए, उससे आप टेंस बिल्कुल पहचान जाएंगे। हेल्पिंग वर्ब देख लीजिए, वर्ब की फॉर्म देख लीजिए, आपको टेंस बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कौन सा है। सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है आपका, देखिए have been या हैज बीन ऐसा का यूज़ नहीं है यहाँ पे। सो, यहाँ पे जो आपका सही मतलब जितने भी ऑप्शन है उनमें से आपका ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही, प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है ये। इसका सेंटेंस का जब आप ट्रांसलेशन अगर करते हैं तो ये बनता है कि आप कब से अंग्रेजी में हैं, तो इंग्लिश का मतलब यहाँ पे चाहे आप ले सकते हैं कि कोई इंग्लिश कंट्री है या कोई इंग्लिश स्कूल है, आप कुछ भी मान सकते हैं, उस वो मैटर नहीं करता है। अगर यहाँ पे टाइम मेंशन करता, यहाँ पे स्ट्रक्चर जो है आपका प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस वाला होता, तभी यहाँ पे आप ये लगाते, तो इसको थोड़ा सा ध्यान देना है। फाइन। और पास्ट तो है ही नहीं क्योंकि हैव लगा है, हैड नहीं है, तो पास्ट तो वैसे भी एलिमिनेट हो जाते हैं। Choose the correct word for the blank. You can park the car on blank of sorry blank side of the road. यहाँ पे क्या आना चाहिए, either sorry either, none, both, neither.
सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है यहाँ पे वो होता है आपका ऑप्शन नंबर ए, इधर यहाँ पे लगेगा। क्यों लगेगा? वैसे तो आपको लगता है ये और का जो है कॉम्प्लीमेंट लगता है, साथ में लगते हैं दोनों, मतलब जिसको हम कह सकते हैं कंपाउंड कंजक्शंस होते हैं वो है ये, लेकिन ऐसा नहीं है, ऐसे भी यूज़ होता है। तो यहाँ पे एडजेक्टिव इधर का यूज़ होता है, यहाँ पे एज एडजेक्टिव इसका यूज़ किया गया है। इसका तात्पर्य होता है कि दोनों या फिर वन और the other of to, ये एक या फिर दोनों में से कोई दूसरा, ठीक है। तो कई सारे यूज़ हो सकते हैं। जैसे एक और हम इसका सेंटेंस देख लेते हैं। For example, there are trees on either side of the river. यहाँ पे और का यूज़ नहीं हुआ है इसके साथ, लेकिन इसका मतलब ये हो गया कि नदी के दोनों ही के किनारे पेड़ हैं। तो यहाँ पे भी मतलब यही हुआ कि आप जो है अपनी कार रोड के दोनों ही साइड, मतलब किसी भी साइड पार्क कर सकते हैं, दोनों में से किसी भी side. Choose the correct meaning of what? A beverage. सही मीनिंग इसकी क्या होती है? शाब्दिक अर्थ की बात करें तो मैं थोड़ा सा हिंट कर दूं, हिंदी में इसको क्या बोलते हैं? कोई भी पेय पदार्थ जिसको आप कहते हैं बेवरेज, वो कहलाता है पेय पदार्थ। तो बिल्कुल इसका सही उत्तर होता है option number C, any drink. कोई भी ड्रिंक हो सकता है, जरूरी नहीं चाहे वो आपका चाय हो, कॉफ़ी हो, कोई भी पीने वाली चीज़ हो, अल्कोहल हो, व्हाट एवर, ठीक है, कुछ भी हो सकता है। Next question, choose one word for the words underlined. इसके लिए एक वर्ड क्या यूज आप कर सकते हो? When her dog died she cried very hard for half an hour. यहाँ पे एक वर्ड क्या यूज किया जा सकता है? क्राइड वेरी हार्ड। सो यहाँ पे क्राइड वेरी हार्ड का तात्पर्य यहाँ पे हो जाता है कि बहुत तेज रोई, बहुत ज़्यादा रोई, बहुत ज़ोर से रोई। तो इसके लिए जो सुटेबल वर्ड आप यूज़ कर सकते हैं वो कर सकते हैं स्क्रीम्ड, ठीक है। इसका मतलब यही होता है कि तेज या बहुत ऊंची आवाज़ में विलाप करना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे फटाफट से। Fill in the blanks. Kashmir is blank between India and Pakistan. An apple of eye, an apple of fight, an apple of discord, none of the above. तो यहाँ पे आइडियम एंड फ्रेजेस वाला जो चैप्टर है वहाँ से ये क्वेश्चन है। कोशिश यही रहेगी हमारी कि आपके हर Practice Set में सारे टॉपिक कवर होने हो जाएं। खुद को भी पता चलता है ना कि हमारा कौन सा जो है टॉपिक या कौन सी चीज़ जो है, कौन सा चैप्टर हमारा वीक है और उस पर हमें अभी थोड़ा वर्क करना है, क्योंकि अभी टाइम है एक हफ्ते का, आप कर सकते हैं। यस, तो यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाता है जो सबसे सुटेबल होगा वो होता है option of option C, an apple of discord. इसका प्रयोग होगा क्यों? क्योंकि इसका अर्थ ये हो जाता है कि मतलब कोई भी विवाद या झगड़े का विषय, एन एप्पल ऑफ डिस्कॉर्ड। तो कश्मीर जो है भारत पाकिस्तान के बीच किसी विवाद का विषय है, ये कहेंगे। The solitary reaper is a melancholy song. Here the word blank, I mean sorry not blank, blank इसके नीचे लगा है। मेलांचोली मीन्स, इसका मतलब क्या है, इस शब्द का मतलब क्या है, बस ये बताना है।
एक सेंटेंस क्यों दिया है आपको यहाँ पे, ताकि आप जो मैं आपको Pedagogy भाषा शिक्षण में पढ़ाती थी वही चीज़ है कि सेंटेंस के परिप्रेक्ष्य में आप इसका अंदाज़ा लगा पाएँ इसके लिए। सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है इस क्वेश्चन के लिए आपका, यस, तो वो होता है option number B, expressing sadness, यानी कि, अ, क्या कह सकते हैं, अवसाद, उदासी, गहरी उदासी, कुछ भी है ना, मतलब दुखीपन दिखाता है ये word. The word oasis means, oasis का मतलब क्या होता है? सो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए क्या होगा आपका? A green patch in the desert, a green patch in a desert, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। अब इसका मतलब क्या होता है, मरुस्थल होता है, रेगिस्तान होता है, उसके बीच में जो थोड़ी बहुत हरियाली हरी भूमि होती है उसी को कहा जाता है oasis. The passive form of he knows her is what, ये एक्टिव वॉइस है, इसका पैसिव बनाइए क्या बनेगा? तो देखिए ये जो है आपका सिंपल प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है और इसकी पैसिव वॉइस जो होगी उसका स्ट्रक्चर आपका क्या बनेगा, वो बनेगा सब्जेक्ट पहले आप लगाएँगे, फिर क्योंकि आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट में है आप तो आप इज़ लगाएँगे, इज़, उसके बाद फिर आपका वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ में अदर वर्ड बनेगा। तो बहुत ही सिंपल सा स्ट्रक्चर है इसका। She is known to him, ठीक है, she is known to him, तो आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे करेक्ट होता है। So move to the next question. पूरे थर्टी क्वेश्चन की Practice Set है। Choose the correct conjunction for the blank. He is witty blank vulgar, he is witty blank vulgar, क्या आना चाहिए यहाँ पे? अच्छा चलिए इसी के साथ ये आप बताइए सबसे पहले तो कि विटी मीन्स क्या होता है। तो विटी मीन्स होता है बे-, बेसिकली परिहास युक्त, ठीक है। अब वल्गर मीन्स क्या होता है, I think सबको पता ही होगा, ये सब बेसिक वर्ड्स हैं। तो वल्गर मीन्स क्या होता है, कोई भी अशिष्ट, जिसको हम कहते हैं असभ्य, अशिष्ट, जो, अ, मतलब बेकार हो कुल मिला के, फाइन। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा वो हो जाता है आपका ऑप्शन नंबर सी, दो, ये बिल्कुल यहाँ पे सही आएगा। Fine. So move to the next question. Choose the correctly punctuate sentence. Punctuate मतलब जिसमें, अ, विराम चिन्ह का सही प्रयोग किया गया है। What a day, what a day, what a day, what a day.
सो, यहाँ पे जो सही पंक्चुएशन का यूज हुआ है वो हुआ है आपका ऑप्शन नंबर डी में, व्हाट अ डे। ये एक विस्मयादि, अ, बोधक वाक्य इसको कह सकते हैं आप, एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है ये, ठीक है, जहाँ पे आश्चर्य दिखाई गया, वाह what a day, वाह what a flower, वाह what a this, what a that, है ना, समथिंग वही। चलिए देख लेते हैं next question. The phrase to look into means, to look into का मतलब क्या होता है? To look, to look into का मतलब होता है टू एग्जामिन, ठीक है, यानी कि किसी चीज़ का निरीक्षण करना। तो करेक्ट आंसर यही होता है। Choose the correct preposition for the blank. Preposition क्या आएगा? I mix up the butter blank I bake the cake. So यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है वो होता है आपका option number A, before. I mix up the butter before I bake the cake, यानी कि केक बेक करने से पहले मैंने, अ, बटर मिक्स किया। तो यहाँ पे बिफोर का जो यूज़ हुआ है वो रिलेशनशिप इन टाइम शो करने के लिए किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Choose the correct indirect form. Fine, तो डायरेक्ट स्पीच है, इसका इनडायरेक्ट फॉर्म क्या होगा वो बताना है। Ravi said guests have taken their lunch. ये अपने से अब करिए, देखिए स्पीच है, वॉइस है, ये सब आना चाहिए क्योंकि इसमें भी आएगा, supertet में भी आएगा निश्चित रूप से। तो अभी आप पढ़ेंगे नहीं तो कैसे चलेगा, है ना। एग्जाम में कोई हिंदी भी एक्सप्लेन नहीं करता, सब कुछ अपने से करना होता है। और बंदी चीज़ भी कहीं ना कहीं टेंशन में, नर्वसनेस में काफ़ी लोगों की बिगड़ जाती है कि कहीं गलत ना हो जाए। तो ये डाउट ना रहे कि कहीं गलत ना हो जाए, मतलब कंफर्म रहे कि हाँ यही सही है, दैट मच, इतना पढ़िए थोड़ा सा। चलिए तो देख लेते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होता है इस क्वेश्चन के लिए। ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होता है। Ravi said that guest had taken their lunch. Explanation चाहिए तो थोड़ा सा समझ लीजिए। पहली बात तो ये आपका जो सेंटेंस है वो किसमें है, वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। हैव टेकन, ये रवि सेड, तो यहाँ से समझ में आ रहा है हमें ये प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में, इन, मतलब डायरेक्ट स्पीच जो है आपकी वो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में है। अब जब इसको आप इनडायरेक्ट स्पीच में बदलेंगे तो रिपोर्टिंग वर्ब सेड को कभी नहीं बदलते हैं इस सिचुएशन पे, वो एज इट इज़ रहता है और साथ में क्या लग जाता है, दैट लग जाता है। तो हमने ये कर दिया रवि सेड दैट। उसके बाद फिर क्या होता है, आपका जो हैव टेकन था वो पास्ट में चेंज हो जाएगा। यहाँ पे ये पास्ट में है ना, तो ये रिपोर्टिंग वर्ब आपका, तो ये भी पास्ट में हो जाएगा। तो हैव टेकन बन गया आपका had taken, that guest as it is use हो गया। उसके बाद their lunch as it is use हो गया। तो यहाँ पे कुछ भी ज़्यादा आपको चेंज करने की ज़रूरत नहीं पड़ी है, बस बेसिक चीज़ें पता होनी चाहिए। Choose the correct article for the blank. Please help me clean my blank apartment. Article कौन सा आएगा, ए एंड द या फिर कोई नहीं?
सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है आपका 21 के लिए वो होता है ऑप्शन नंबर डी, इनमें कोई आर्टिकल की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, क्योंकि माई के बाद सीधे आप अपार्टमेंट लगाएंगे, या तो माई ना होता, अगर माई है तो आप मतलब माई के बाद आप कुछ भी यूज़ करते हैं, my pen, my laptop, my, uh, brother, my whatever. अब आप ऐसे यूज़ करते हैं my a brother, my an apple और माई, uh, what ever जो भी है। तो माई के बाद आप कोई आर्टिकल यूज़ करते हैं, कोई नहीं यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे कोई भी आर्टिकल नहीं आएगा। So move to the next question. Okay, choose the correct opposite word for the underlined word. Her nephew isn't ugly. Ugly के लिए अपोजिट वर्ड क्या होगा, antonym. So obviously ugly means होता है कुरूप, बदसूरत, तो इसका जो है एंटोनीम होता है ब्यूटीफुल, खूबसूरत, सुंदर। Choose the plural of the given word, sorry, word given in bracket. Scientists, sorry, scientists are always studying the blank phenomenon of nature. तो ब्रैकेट में जो दिया हुआ है इसका प्लूरल बताना है आपको, सिंगुलर प्लूरल से आपका ये क्वेश्चन है, मतलब कि बहुवचन बताना है। सो, यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होता है आपका वो होता है ऑप्शन नंबर सी, फिनोमिना जो है इसका प्लूरल वर्ड हो जाता है। Meaning of the word prophecy, prophecy इसका जो है, अ, शब्द, शाब्दिक अर्थ जिसको कह सकते हैं English में क्या होगा ये बताना है आपको। प्रोफेसी। सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाता है 24 के लिए, देखिए प्रोफेसी मतलब होता है भविष्यवाणी या भविष्य वाक्य, और प्रेडिक्शन का मतलब भी वही होता है कि पूर्व कथन, है ना, भविष्य मतलब पहले से ही कह देना किसी बात को, तो ये इसका सही मीनिंग आ जाता है प्रोफेसी का। Choose the most natural order of the following words. What's that bag in a small, ये आपका एक सेंटेंस दिया है, ये इसमें कुछ वर्ड्स हैं, इसको सही क्रम में अगर अरेंज करेंगे नेचुरली तो क्या बनेगा, सबसे बेस्ट होगा देखिए जो वो आपको बताना है। सो, सबसे बेस्ट जो बन सकता है वो बनेगा आपका option number C, what's in that small bag, यानी कि उस छोटे बैग में क्या है। Choose the correct tense of the underlined verb phrase. Kavita said that she had been waiting for me for 2 hours when I arrived. यहाँ पे आपको सिर्फ टेंस बताना है कि ये जो फ्रेज है हैड बीन वेटिंग कौन से टेंस में है। And I think this is very very easy question, अगर आपने टेंस थोड़ा भी पढ़ा है कभी बचपन में भी तो बन जाएगा।
सो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर होगा आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाता है, पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस है। क्यों? क्योंकि आपका हैड बीन यूज हुआ है हेल्पिंग वर्ब, उसके बाद यहाँ पे टाइम भी मेंशन किया गया है इस पूरे सेंटेंस में, तो ये जो है आपका I N G form use हुई है आपकी वर्ब की, तो ये सही हो जाता है। To imitate someone means to what? किसी को इमिटेट करने का मतलब क्या होता है? इमिटेट, तो इमिटेट करने का मतलब होता है नकल करना किसी की, है ना। तो नकल को और आप क्या बोल सकते हो? कॉपी समवन, किसी की कॉपी करना। सही आंसर होगा आपका option number A. Choose the correct preposition for the blank. There is a bench blank the lamp post. Wait, छोटी सी फिर से रिक्वेस्ट है, चैनल पे न्यू है सब्सक्राइब करिएगा। देखिए बार बार कहना पड़ रहा है क्योंकि आप लोग करेंगे नहीं तो क्लासेस जो हमारी स्टार्ट होंगी क्लास वन से स्टार्ट होगी, लास्ट तक चलेगी, रिपीट नहीं होगी, कोई भी कंटेंट रिपीट नहीं किया जाएगा, तो लॉस आपका भी होगा। और लाइव क्लासेस की पूरी कोशिश रहेगी, तो लाइव पढ़ने का एक अलग वो होता है, और फिर आप वीडियो तो अपलोड रहेंगे, आप कभी भी देख सकते हैं, तो कर लीजिएगा, लाइक करिएगा वीडियो को। चलिए देखते हैं क्या होता है यहाँ पे सही आंसर इसका। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए हो जाता है ट्वेंटी एट के लिए आपका ऑप्शन नंबर डी बिसाइड यहाँ पे होगा। और किस सिचुएशन में बिसाइड यूज़ होता है ये सब कुछ learning Need पे, प्रीपोजिशन के तो बहुत सारे separate practice set, video explanation सब कुछ बता रखा है, तो वहाँ पे आप एक बार चेक कर लीजिएगा। सो बेसिकली ये एक सम, यहाँ पे संबंध सूचक अव्यय की आवश्यकता थी। बिसाइड का मतलब होता है के बगल में, ठीक है। There is a bench beside the lamp post, यानी लैम्प पोस्ट के बगल में एक बेंच है। Use the suitable conjunction to complete the following sentence. यहाँ पे कौन सा कंजक्शन आना चाहिए? Take care lest you blank be deceived. देखिए मॉडल यहाँ पे बोल देता, चाहे आपका कंजक्शन आएगा या प्रीपोजिशन आएगा, इस तरह के क्वेश्चन निश्चित रूप से इनमें से कोई ना कोई एक आएगा ही आएगा। सो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन के लिए जो होगा वो होता है आपका option number A should. Take care lest you should be deceived, ये इसका पूरा हो जाता है सेंटेंस, ठीक है। अच्छा, लेस्ट के साथ एक चीज़ ध्यान रखिए कि नॉट का यूज़ कभी नहीं होता। लेस्ट के साथ अगर नॉट का यूज़ है कहीं पर तो समझ लीजिएगा कि गलत है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे। Is several in the following sentence a part of verb और एडजेक्टिव। ये एक सेंटेंस दिया है, इसमें आपको बताना है कि several words, sorry several words जो है वो क्या है। सेवरल लिखा हुआ है, हालाँकि यहाँ पे सेवरल होना चाहिए था, ये यहाँ पे मिस्टेक है, ठीक है, सेवरल ही होगा। तो ये वर्ब है या एडजेक्टिव है। There are several mistakes in in your exercise.
सो बेसिकली यहाँ पे ये एडजेक्टिव के रूप में यूज हुआ है, है ना, तो ये यहाँ पे एज अ एडजेक्टिव यूज हुआ है सेवरल, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है, ये विशेषण के तौर पे ही यूज हुआ है। सो ये आज के क्वेश्चन थे। I just hope you like, if you like don't forget to like, share and subscribe, and thanks for watching, keep studying and bye bye.